पराटी वे जेखने चीए है कि वहाँ लपी जी कितना सचता है और शाय पेटरों किता में बारा साडी ओडने बिचाने के दाल चावल पूरा ज़ा से इनेटी के अंडर में आता है एक थेम पाने नाई है नुशकान जाले ले ले पराटी है आवाज आपकी नमस्कार स्वागत है आप सबका हमारे इस खास कार करम आवाज आपकी में मैं हूँ प्रदीव सर्मा और इस वक्त हम मौझूद है आर्तिक राजधानी मुंबई के रावली कैम सायन कोली वाडा इलाके में जो वाड क्रमांक 176 में आता है वहाँ से आज हम जानेंगे कि लोगों की क्या कुछ समस्याएं है ये तमाम लोग जो हमारे साथ इस सो में जूड रहे हैं सबसे पहले हम अपने कैमरा मैं प्रकास साचला से चाहेंगे इन तमाम लोगों को अपने कैमरे में कहित करें और इनसे जानेंगे कि आखिर इनके जहन में ऐसा क्या सवाल है, इनकी क्या मांग है, क्या इनको मूल भूत सुविधाओं में अब तक क्या-क्या मिला है। सबसे पहले आपसे जानेंगे आपका नाम। मेरा नाम प्रकाश रमेश्यवाल है। प्रकास जी जानना चाहेंगे कि आप यहां पर वाट क्रमांक 176 में रहते हो, क्या कुछ मूल भूत सुभीधा है और कितना विकास हुआ है आपके यहां पर? आप से जानना चाहेंगे इन्होंने बहुत बड़ी बात कहीं कि विकास के नाम पर कई काम हुए हैं लेकिन विकास जीरो का जीरो रहा है, वाटर गटर मीटर जैसे का तैसा ही है, क्या कहना चाहेंगे? सही बात कहा उन्होंने, मेरे कहाल से यहां पर जो बस्ती है वो स्लम एरिया ज्यादा तर लोग आते हैं, चौलों में रहते हैं, और बिल्लिंग में रहने वाले हैं, वो भी मिडल कलास के लोग हैं, बाबा साब ने कहा था, अभी से भाईश्कूरूत भारत लिखते वक्त, मलबार हिल में रहने वालों को यह ऐलेक्शन महाएं नहीं रखती, कोर्पोरेशन की ऐलेक्शन यह चौलो में, जोबडबटियों में., गरीब श्रमिक जहां बसते, वहाँ पर उसका ज्यादा इंपोर्ड हन हैं, वो इसलिए क्योंकि कोर्पोरेशन की हिलेक्शन हमारे बस् आपको अभी भी दिखता है वहाँ पे नाले आडे हुए है वहाँ पर कोई डिजाइन नहोंने से उनका घर का पानी बैने के लिए जगा नहीं है बस्ती जोपड जुगी बस्तियों में टॉयलेट की असुवीद आये है और यह सब है जोपड़ी में रहने वालों के लिए खे चाहिए बिल्कुल बदलाव होना चाहिए परिवर्तन संसार का नियम कहा जाता है और परिवर्तन होता है तो कुछ अच्छा भी होता है आप से जानना चाहेंगे क्या-क्या समस्याइं हैं यहाँ पर अभी इतना जन से मतलब जीत रहे हैं नगर से और दो कोई विरंदो सब्सकी अच्छ तया प्रफार कोई शाता है कि हम उसको चुन कर देंगे जो हमारे सुख दुख में सहभागी हो जो हमारी समस्याओं को सुने हमारे साथ महिलायें बड़ी त्यादात में उनसे जानते हैं क्यूक्व जो समस्याओं होती है पानी की वाटर की जैसे यहाँ प यहां पर क्या-क्या एक्ट्वल में क्या-क्या समस्या हैं। लेकिन इसकी कितनी बार कंप्लेंट हुए थे हुए भी उसकी समस्या के लिए कोई आता ने और कोई देखता भी नहीं। होती रहे थी हमने कितनी बार कंप्लेंट कर चुके मैंने कुछ चार पाजन जोंको डिसीवी को भी लेटर दे चुके लेकिन चोरी कुछ थमने इदर बनने हो रही है। मेरे घर से भी खुट की चोरी हुए तब भी कंप्लेंट किया रात को तीन बजे तो सुबह पांच बजे पोलीस आते हैं यहाँ पर और पूरी तार रोड जाम होता है। यहाँ पर जो खड़े खड़े के वज़े से लोगों को इतनी स्मॉडिलेटिस के प्रॉबलम हो गए। जब ही इलेक्शन आया तब ही इदर काम चालू हो रहा है। अमारे पीछे की समस्य इतनी थी कि इतने चुवे वापर दोड रहे थे उपर हमारे घर तक चुवे आरे थे अमरे बिल्डिंग में उपर चुवे दोड रहे थे। तब भी कुछ ने गंदे गंदा पानी था, इधर करमचारी भी काम करने के लिए ने आते थे, और उसकी समझ से के लिए लोग कोई ने देखने के लिए आते थे, और दूसरी एक बात, इधर जो C करके एक सेक्टर है, वो C में जब एक काम चालू किया, तो सेक्टर C में तीन जब रिपेरिंग रूए उस रिपेरिंग में खाली बाहर से उसकी रिपेरिंग हुई, लेकिन उबधर बाधिमें दो-तिन वीःडिंग से, वो बीBLEDYN को सारी सुवेदा दे, किचन देखन देखने, टॉइलेट जिये, फ्लोरिंग दिया, लेकिन उदर सी में जो 3 रिपे लेकिन इस टंकी की ना तो सफाई की जाती है, ना ही इसे रिपेर किया जाता है, आप देख सकते हैं किस तरह से टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि पूरी तरीके से ये टंकी जो है जरजर हालत में पड़ी हुए, लेकिन साइद प्रसासन को इस बात की कोई सुधी नह है, घर में खाना बनाने के लिए यूज करते हैं, और वही गंदा पानी मजबूरी में इनको अपने घर के लिए यूज करना पड़ता है, और भी महिला है, सबसे पहले आप से जानना चाहेंगे, पानी कैसे आता है यहाँ पर, पानी का तो उच्छे नहीं है, लेकिनि आप पाउना गंटा कम किया है, तो उसमें तो इतना टाइम में पानी ने भल सकते, और पानी तो ठीक आता है, कभी गंदा भी आता है, विल्कुल कभी गंदा आता है, तो कभी ठीक होता है, ऐसे में लोग पानी भरते हैं, और भी लोग हैं, आप से जानना चाहेंगे, कि क्या सम पूरा पानी जाम होता बच्चे लोग को आने जाने में तकलिप होती इसकुल में और जो बाहर जाते नोकरी में महिला हो जाती है पूरुज बे जाते हैं उनको भी बहुत सारे तकलिप होती है यह जो वादे की थे वो पूरेने के इसके लिए यह टाइम पे 2017 के इलेक्षिन में या इस वाड में बदलाओ करना चाहते हम और यह बदलाओ हम जरूर करेंगे बिलकुल बदलाओ की तो हर तरफ चर्चाएं हैं लेकिन सबसे पहले यह बता दे कि हर साल करोड़ो रूपे BMC साब सफाई और गड़ा बुझाने के लिए खर्च करती है लेकिन हमने जितने वाड का जायजा लिया वहाँ पर सब की सिकायद जो है सबसे बड़ी यह है कि रोड पर पानी लगता है जरा भी बारिस होती है तो जल जमा हो जाता है और मजबूरन उसी रास्ते से बच्चों को इस्कूल जाना पड़ता है लोग कहीं न कहीं बीमारिय क्योंकि जहां सरकार लगातार स्वक्च भारत अभियान चलाने की बात करती है तेकि स्वक्च भारत अभियान की तो बात दूर में रही आज यहां सबसे बड़ी जो समस्य है यहां ट्राफिक की समस्य है आज यहां पर बाजु में स्कूल है गुरुनानक हाई स्कूल है अं एक डीसीपी को अल्रेडी कंप्लेंट जा चुकी है यहां आदमियों को चलना क्या बहुत मुश्किल हो गया है यहां पे जब बच्चे स्कूल के लिए छूपते हैं तो उनके लिए इतनी समस्या हो जाती है कि गाडिया भी एक समय पर आती है बीच में हमारे मले सापने थोड कोई भी धर्म जो मंदिर मस्जिद गिरजा कोई भी बनना नहीं चाहिए आज एफ नॉर्थ वार्ड के अंदर इल्लिगल चर्च का कंस्रक्शन किया गया जबकि यह मुदा मले एसेस्टेंट कमिशनर ऑप पुलीस डीसीपी और हमारे उप महापर अलकाताई तक को जी हमने कंप्लेंट दी है पर उसके ओपर अभी तक कोई एक्शन लिया नहीं गया जबकि मंदिर तोड़े जाते हैं इल्लिगल मस्जिद और इल्लिगल चर्च को इन्होंने बनाने दिया है और अभी भी वो पूरे जोर शोर से वो चल रहा है काम यहाँ पर कई एहम सवाल है लोगों के जहन में कई सवाल खड़े होते हैं आपसे जानना चाहेंगे कब से आप यहाँ पर रहती है और पहले जब आई थी और आज में कितना विकास हुआ है पानी से काम भी नहीं होता है, पानी संदी बंद हो जाता है, अब या कहना चाहेंगे, कितना सुरक्षित महसूस करती है यहाँ पर रहेके, क्योंकि आर्थिक राजधानी मुंबई का में हिस्सा माना जाता है दादर वडाला सायन अब भी तक तो यहां पर कुछ सरक्षित ही नहीं यहां पर देखो तो ट्राफिक खड़े बच्चे लोगों को आने जाने की मुश्किल है और यहां पर तो पानी की बहुत मुश्किल है एक जेड़ गंटा ही पानी आता है हमको मिलकुल कहीं न कहीं मूलभूत सुविधाएं जहां सरकार यह कहती है कि लोगों का विकास होगा प्रसासन यह कहता है कि विकास के मुद्दे जो है लगातार विकास की योजनाय चलाई जा रही है वहीं जब चुनाव आता है तो सायद सभी राजनीतिक पार्टियां विकास इसका ही मुद्दा लेकर चुनाव मैदान में उतरती हैं लेकिन अगर हम बात करें जनता की तो जनता को मिलता है सुन्य बटा सुन्य वक्त चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद फौरण हाजिर होते हैं आवाज आपकी अवाज आपकी में जैसा पहले हमने बताया कि हम साइन कोली विडाके में हैं जहां से वाड क्रमांक 176 यानी 176 यह वो वाड है जहां पर 52,000 से ज्यादा ओटर हैं लेकिन यहां पर विकास के नाम पर जैसे लोगों का आरोप है कि कुछ भी नहीं हुआ है और भी लोग है आप कुछ कहने वाली थी कि आज जो सरकार है वो सरकार ने लाइट बिल का जो किया है हम हमें लाइट बिल जो आना चीप पहले हमको आता था 300-400 इसके करीब आता था अब हमारा यह लाइट बिल अभी 1000 से उपर जाता है और इदर के जो लोग सारे मिडल क्लास के लोगे तो यह 1200 पूर्ष वड़ने के लिए बड़ी तकलिफ होती है और यह बिल पहले दोडो मैने में आता था अब यह मैने में आता है तो यह वह एक बहुत बड़ी संमस्या है विल्कुल आप से आना चाहेंगे क्या कुछ समस्या फेस करनी पड़ती है रोज आपको यहां पर सुविदा के सबना अचेल त 대해서 Jupiter के अ tätä तो वा पोछे या नापोछँ उसके संदीग दे हम लोग तो इसके लिए बहुत सारा है प्रशाषमodel ऊध्यानी नहीं देे रहे और Bak pourquoi लोकल कंडिधेंड जो आहाँ पे है रिप्रियूश है। उन्हों कभी यहाँ बियू सब चीज कि अनके लिए سब के लिए चूटी बात रहे गें लेकिन भी बात है लेकिन परिवर्तन लाने के लिए एक जुट होना और सबसे बड़ी बात है एक साथ कंदे से कंदा मिला के आना पड़ता है ऐसे में क्या लगता है कि आप किस तरह से परिवर्तन लाना चाहते हैं एक तो बात ऐसी है कि कॉर्पोरेशन या गवर्मेंट जो चलाने वाले है जो फिलाल सत्ते में हैं जो गवर्मेंट चला रहे हैं वही कॉर्पोरेशन को भी चला रहे हैं और हम लोग देखेंगे अब तक का कोई भी सवाल कॉर्पोरेशन ने अपने पॉलिटिकल विंग से नहीं चुड़ाया है। अब तक किया है वो लोगों के जो हम सुन रहेगी सारे सवाल पेडिंग है सवाल बिलगस्दी का हो स्कूल का हो नाले का हो पानी के टाकी का हो वो सवाल एक साइड में और अभी नौटेंग की चल रही है बाहर पेपरों में और न्यूज में जगड़े का नाटक करेंगे चु उनके देगा ऐसा लगता है बिलकुल मद्दार अब उसे ही वोट करेंगे जो सही में विकास करेगा और जो उनकी समस्याओं पर उनके साथ सुख दुख में सही होगी होगा अगर हम बात करें तो समस्याओं से सबसे जादा अगर दो-चार होना पड़ता है तो महिलाओं को होना पड़ता है और महिलाएं ही बता सकती है कि एक्चुल में उनके इलाके का कितना विकास हुआ है आखिर आप से जाना चाहेंगे जैसे आपने पहले ही कहा आपके जहर में कई सवाल भी है पानी की टांकी की बात आपने उठाई आप भी उसी वाड में रहती हो 176 में क्या लगता है एक्चुल में विकास कितना हुआ है आपके वाड में विकास तो मुझे लगता है 25% हुआ है जो 100% बोले ते वो 25% ही हुआ है क्योंकि जो हमारे बीडिंग में C5C1 C2 C3 C4 C5 तो सिर्फ C3 का ही काम हुआ है C4 जो C1 और C5 तक जो बीडिंग है उसमें एकदम धुक किया है काम उसी में पूरा रूम का कंडिशन देखो और C5 C4 C1 का आप रूम देखेंगे तो आपको लगेगा कि यह BMC का रूम है लेकिन BMC ने कुछ भी काम किया नहीं है क्योंकि पहले उदर स्टेय आया था स्टेय रुका दिया गया है लेकिन बीडिंग का काम कुछ भी सकते तो अमलोग को एसा लोग चाहिए जो हमारा कोई तो सुने और हमारे यहां पर जो जिनको मेडिकिन की जरूर रहते तो दूर दूर तक जाना पड़ता है पेशन्ट है पेशन्ट को लेके जाओ तो वेटिंग में रुकना पड़ते हैं क्या ये तो समस्या नहीं हुई क्योंकि जिसको हाट अटक आया है उसको तो एमर्जेंसी वाड में लेना चाहिए तो लोग बोलते कि रुकिए आप मिन्स आदा घंटा एक घंटा रुकेंगी क् ऐसे होना तो हम लोग ऐसे नहीं चाहिए अच्छा सरकार आएगी तो अच्छी कामे होगी विल्कुल अच्छा सरकार आएगा अच्छा प्रतनीजित होगा तो सायथ सबका विकास होगा आप से जानना चाहेंगे आप लोग यहां पे कब से रहते हैं और यहां कितनी पता चले तो गार्डन ट्राफिक्स और सचाले की बात है जो यहां पर डोमैस्टिक जो हैड नीछे वाले जो रहते है तो उनके रिए सचाले नहीं है। तो यह हमारा एक मुद्ध आप क्या कहना चाहेंगे अपिस के लिए काम करते हो आप यहां पर डेली आते हो कितनी समस्याओं से आपको सामना करना पड़ता है यहां आने जाने में डर्वजा के सामनी लोगों की गटर है पूरे मतलब धरवाजा कहां और गटर कहे मालूम एक पड़ता है तो यह मतलब जैसा काम होना चाहिए वैसा हो नहीं रहा है कि अब जैसे आपने बटाई के एरिया गोमते क्या काम करते हो आप सरवे करते हों किसकी तरफ से बीमसी या प्राइबेट एंजी ओंगिऊ को कुछ मिला यहां पर पानी की समस्छा है मैं पहली में बाट्र और बात्रूम के हम लोग सर्वे करते तो हम लोग को बात्रूम जान कि यहां पर विकास के नाम पर कुछ भी नहीं किया गया है और साब सपाई को लेकर कोई ध्यान नहीं दिया जाता वक्त लो चला एक चोटे से Caleb लेक के बारण हो मालूम होते हैं तो आप तक क्यों आथे यह सब और जबी भी आमने कम लेड़ की उदर से आम क्या पता रहे कि कि दर से दबावाता है क्या क्या आता है पोलिस आदे तक रात के आते और वापच दूसरे दिन वही हालत रहती आवाज आपकी ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का सवागत है आवाज आपकी में लोगों की जो समस्याइं हैं वो जस्की तस बनी हुई है आपसे जानना चाहेंगे क्या कुछ कहना चाहेंगे विकास के नाम पर कितना काम हुआ है मैं एक सफ़ाई मुदूर हूँ मैं इदर यहां पर कोकरिया गर में रहता हूँ और मेरे साथ बहुत सारे इसे भाई लोग है जो मेरे साथ सफ़ाई काम करते हैं लेकिन उनको मिनिमूम जो रेट रहता है वो वेतन किमान वेतन मिलता नहीं हो आईसा कोई बादलाव लाना सफ़ाई के लिए आक सफाई कर्मचारी है आप सफाई काम करते हो आपको बेतन की बात है लेकिन अगर सबस्वाइए के लिए आप लोग कहां कौन से वाढ़ में आपकी ड्यूटी है और कितनी बार आप लोग जाते हो सफाई के लिए सफ़ई के लिए मेरे जीनों अर्थारवी में काम करते हूँ मैं और जो पेमेंट है वो टाइम पर मिलता नहीं हो अइसा कुछ बादलाव लाना चाहिए कि वो टाइम पर में लगता है आपके हिसाब से आप जिस वार्ड में रहते हो जहां रहते हो क्या वहां के सफाई पुरा सापसापे करते हैं वोलो टेकिन उनको टाइम पर जो पेमेंट रहता है जो मिलता नहीं टाइम पर उसके लिए ऐसा कुछ बादलाव लाना चाहिए कि वो उनके लाइफ में कुछ चेंजेस हो सके बिलकुल यहां पर अनेक जैसे सफाई कर्मचारी थे इनका साब तो उन्होंने सर्वे में क्या लगता क्या नाम है आपका मेरा नाम स्नेहा है मैं सेंडिटी विमन्स इन्युवर्सिटी में पोस्ट ग्रेडुशन कर रही हूं नॉन फॉर्मल एजुकेशन में और हमारा जो सफाई कामगार है उन लोगों के ऊपर रिसर्च चालू है एक महीने जगों पर कच्रा डाला ता जहां पर जगाई नहीं और जो डस्बिन है उसके बाहर कच्रा आ रहा है कोई management नहीं है साफ सफाई में और यहां पर मैं रह चुकी हूँ पहले भी तो यहां पर पानी का समसा बहुत जादा है और सिर्फ दो टाइम पानी आता है दो एक ही सर्वे दिया गया क्या आपने वाड क्रमांक 176 जो 176 है क्या वहां पर आप लोगों ने सर्वे किया तो सबसे ज्यादा कमी किसमे पाई पानी या कच्रा या साफ सफाई क्या में जो है इनको मिली है क्या इसे वन्चित है सबसे ज्यादा तो सबसे बड़ा समस्य है वो कियो जो भाजी वाले हैं वो भी कच्रा वही पर डालते हैं और फिर पूरा साफ गंगे गंदगी जाता है उसकी वज़े से और पानी का समस्या है बहुत बड़ा ये टाकी का कितने सालों के साफ नहीं कि आप से जाजनना चाहेंगे क्या कुछ समस्या है यहां पर आप लोगों को रोज दो चार होनी पड़ती है आप आपे से कर आप बोलेंगे लिए खुनी आगहाना हों तभी आपकी स्वेस्या दूर ओगी आप में इसे कौन बोलेगा बोलिए क्या कहना चाहेंगे यहां पर विकाश के नाम पर कितना काम हुं है विकास तो बहुत हुआ है पर इदर स्लम एरिया है वहाँ पे चरस और गांजा बेचा है तक कॉलेज स्टुडेंट उदर लेके गलत लाइन पे जा रहे है बिल्कुल यहाँ पर नसे की भी लत जो है युवाओं में बड़ी तेरी से है आप से जानना चाहेंगे कि क्या कहना चाहेंगे यहां सायन कोली वाड़ा में कितना भी कास हुआ है जैसे यहां के लोगों का कहना आपने देखा है यहांके स्टूडेंट सरवे ? अiyi पर साप सपाई modestNow अना। प्रापी के देखो पूरा यह पूरा दोनों साइड पर पार्किंग हो गया है और बच्चे लोगोगों को आने जाने को बहुत अकलिफ होती है और स्पीड ब्रेकर भी लगाया और एक्सिडेंट भी बहुत होते हैं बच्चे लोगों को स्कूल के लिए बहुत प्राबलम होत कहना चाहेंगे यहां पर जैसे लोगों की तमाँ समस्या एक नहीं अनेक समस्याइं क्या लगता है कितना आप यहां पर सुलक्षित महसूस करते हैं बिसकेली लोगों में जो हम लोग देखा यह आपे ग्राउन लेवल से बिलकुल जो जो भी कार्य करता है वो टच नहीं है कुए इसे doğru mentre ने हुए टेखोगे तो लोगों को बहुत सी तकलीफ है लेकिन कोई आगया के बोलता ही नहीं कि इंको मालूम है क्या है का मैडम ने कहा कि हमने कई बारि इसकी समस्या है सिकायतें भी की हैं लेकिन फिर भी सुनवाई नहीं होता है तो जैसे हम आप करने को हम लोगों को गारी नहीं मिलती हैं हमेशा बच्चे लोगों को खिलने के लिए ग्राउंड नहीं रहा अभी जो ग्राउंड था हो कैप्चर करके उसको पार्किंग यह किया वाकिंग बना दिया और अभी हम लोगों को बहुत से तकलिफ है जैसे पानी की कोई गार्डन नहीं है ऐसी तमाम सिकायते मेडम आप से जानना चाहेंगे क्योंकि आप लगातार इसके खिलाफ आवाज उठाती आ रही है विकास के नाम पर जैसे इन्हों ने बताया कि कोई एक प्रतनीजी तो करने वाला नहीं मिल रहा है जो हमारी समस्या लोगों तक प कबलेंट की पौलिस ने आपकी बीच हा कि उनको उनका आप यहां मालूम होते तो आते हैं आप तक क्यों आथें और और यहाँ पर जो देखो यहाँ जो रोडे यहाँ पर एक कैंसल सेटलर बना हुआ है यहाँ जो ट्राफिक जाम होती है इतनी जोर जोर से वहाँ पर आवाज होती है उतके बारे भी हमने कितनी बार कंप्लेंट कर चुके कि यहाँ पर एक कैंसल सेटलर है इधर मरीज रहते है आपको जगा ने बहुत सारी समझ से हैं बैंकुल इन्हों ने बहुत बढ़ी बात कई कि जब हम पुलिस के पास कंप्लेंट करने जाते हैं कि हमारे वी क्ञेंपा रहते हैं . जो पूलिस का काम है वो जनता से सवाल करती है आप और भी लोग है आप से जानना चाहेंगे आंटी कब से यहां पर रहती हो आप में तो बचपन से यहां पे रहती है आँठी कितना विकास देखती है पहले किया प昔छ्छा और आज कितना विकास होँदी की संच लियुका है कोई सकता है यूकर दोंके से हुजा है जैसे हम बचपन में देखा था वैसे ही आज भी कोली वाला पड़ा है आप आप चाहेंगे, आप लोगों में से कोई आप बोलेंगे, क्या कहना चाहेंगे, कितना विकास हुआ अभी उन्होंने कहा कि कोली बाड़ा कभी बदल नहीं सकता, क्या लगता है? लगता है, क्यूंकि गरदुले लोग आड़े तेड़े सब बैटे रहते हैं यहां पर, इसलिए यह कोली बाड़े का कोई विकास होना चाहें, इसके होज़े से अच्छा सा कोई नगर से होग अमें चाहिए, और वो हमरे कोशिश है। हुआ है।